पिछले कुछ हफ्तों से non-agri commodity market में, global market में खास्तोर से हमने जबरदस performance आता हुआ देखा है विजरन के एसाब से देखा जाए तो पिछला महीना खास्तोर से काफी बहतरीन सावित हुआ है double digit gains पर जाए वो सोना हो, चान्दी हो, iron ore, steel या बाकी metal सब में हमने बहतरीन कमाई होते वे देखी है और अब experts मान के चल रहे हैं या अधिकतर जो जाने माने banks हैं वो मान के चल रहे हैं कि ये जो मजबूती है अभी भी काइम रहेगी JP Morgan जो 2030 की एक outlook की glimpse लेकर आये हैं उन्होंने माना है कि तेल और सोने की कीमतों में अच्छी मजबूती देखने को मिलेगी उनका मानना है कि अगर यहाँ पर opaque की तरफ से market balancing को लेकर कुछ बहुत heavy duty काम होता है तो 90 dollar के इर्दगे रेंट उने खुंता हुआ दिखाए देगा विच बाइद वे अच्छी बात होगी महंगाई के point of view से European Dutch TTF यानि कि जो European Gas Benchmark है उसकी भी जो कीमते है 155 EUR के आसपास average out होती दिख रहे हैं लेकिन American natural